हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो देख रहे हैं आप ये टेस्टी सी बेसन की बर्फी और इसका टेक्सचर भी आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी दानेदार मुंह में घुल जाने वाली बर्फी हमारी बनी है। लेकिन ये जानकर आपको आश्चर्य होगा कि हमने इसे बनाया है बिना गैस जलाए। जी हाँ दोस्तों, ये बर्फी आज हमने बिना गैस जलाए बनाई है। तो आप सोच रहे होंगे कि बेसन की बर्फी को बिना गैस जलाए कैसे बनाया जा सकता है। तो चलिए इसके लिए देखते हैं रेसिपी को। वीडियो पसंद आए तो शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप जिसे भी ये मिठाई खिलाएंगे कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इसे घर में और बिना गैस जलाए बनाया है। तो इस बर्फ़ी को बनाने के लिए दोस्तों मैंने ले लिए एक कप भुने हुए चने। ये मैंने फीके वाले चने लिए हैं, कुछ चने नमक वाले भी आते हैं, लेकिन आपको मिठाई बनाने के लिए फीके वाले चनों को ले लेना है और अच्छे से भुने हुए होने चाहिए, सिले हुए बिल्कुल ना हो। और अब इस तरीके से हाथों से रगड़ते हुए आपको इनका पूरा छिलका अलग कर देना है। मतलब इस मिठाई में छिलका बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए, उससे कलर और टेस्ट दोनों ही ख़राब होता है। तो अच्छे से आप पूरे छिलके को अलग कर लें। तो देखिए मैंने सारे छिलके को अलग कर लिया। अब मैं इन चनों को डालूंगी एक मिक्सी के जार में और इसका एक बारीक सा पाउडर बना लूँगी। तो देखिए मैंने एक बारीक पाउडर इसका बना लिया है, लेकिन फिर भी हम इसे एक स्ट्रेनर में डालकर छान लेंगे, क्योंकि कई बार कुछ मोटे पीसेस रह जाते हैं तो फिर बाद में वो मुंह में आते हैं तो पूरी मिठाई का टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो एक स्ट्रेनर में आप इसे छान लें। आप देख सकते हैं जो मोटे पीस थे वो अलग रह गए हैं। और अब इसी जार में मैंने डाली वन थर्ड कप चीनी, मतलब मेज़रमेंट आप ध्यान से देखें। और इसमें दो इलायचियाँ डाल दी मैंने, अच्छे टेस्ट के लिए चार पाँच बादाम और चार पाँच काजू डाल दिए और इसे भी बारीक पीस लिया और इसको भी इसमें मिक्स कर देना है। लेकिन इसको भी मैं छान लूँगी क्योंकि हमने इलायची वगैरह डाली है तो कई बार इलायची के छिलके रह जाते हैं। तो मेज़रमेंट के लिए अगर आपके पास मेज़रिंग कप ना हो तो आप घर की कोई कटोरी सेट कर लें और उसी के आधार पर आप सारी चीज़ें इसमें ऐड करें। तो देखिए मैंने इसमें चीनी वाला मिक्स और भुने हुए चने का जो पाउडर था उसको ऐड कर दिया और अच्छे से कर लिया मिक्स। अब एक अच्छे टेस्ट के लिए मैंने इसमें डाला one third cup desiccated coconut और वन थर्ड कप ही मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। मार्केट में जो दस रुपये का पाउच आता है आप दो पाउच वो ऐड कर सकते हैं। तो इससे बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा, बिल्कुल ऐसी लगेगी जैसे आपने इसे मावा डालकर बनाया है। तो सारी चीज़ों को कर ले मिक्स। अब इसको सेट करने के लिए मेरे पास इस तरीके का एक डब्बा था तो मैं इसे घी से ग्रीस कर दूंगी। आपके पास कोई थाली हो, प्लेट हो, जिसमें भी आप चाहें इसे जमा सकते हैं। तो अब मैंने ले लिए आधा कप फ्रेश दूध की मलाई। मतलब आपको ध्यान रखना है मलाई फ्रेश लेनी है, वरना मिठाई में जो है खट्टापन आ जाता है। और अब इस सारे मिक्स में इस मलाई को आपको एक साथ नहीं डालना है, धीरे धीरे ऐड करके डालना है। और अब अच्छे के कलर के लिए मैंने इसमें येलो फूड कलर थोड़ा सा ऐड कर दिया है, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें।
और अब पहले मैं डाल दूँगी इसमें दो चम्मच मलाई और मलाई डालकर आपको इसको हाथों से मिलाना है, क्योंकि हाथों से मिलाएँगे तभी जो इसका मिठाई का मिक्स है वो परफेक्टली बन पाएगा। क्योंकि जैसे ही आप मलाई इसमें डालेंगे तो चीनी मॉइस्चर रिलीज़ करना स्टार्ट कर देती है और मिल्क पाउडर में भी थोड़ा सा मॉइस्चर आ जाता है। तो इन सारी चीज़ों को हाथों से इस तरीके से मसलते हुए आप धीरे धीरे करके इसमें मलाई मिक्स करते जाएँ और पूरे मलाई को इस सारे मिक्स में मिला लें जब तक कि एक डो की फॉर्म में ना आ जाए। अगर आपके पास मलाई कम हो क्वांटिटी में हो तो आप इसमें दो चार चम्मच दूध भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन मलाई से क्या है कि काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है इसमें और बिल्कुल पता ही नहीं चलता कि आपने इस मिठाई को घर में बनाया है। तो मैंने अभी तक चार बड़े चम्मच मलाई डाल दी है। धीरे धीरे बस मिक्स करते रहें अच्छे से हाथों से। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें चार से पाँच बड़े चम्मच मलाई का इस्तेमाल किया है और हमारा एकदम परफेक्ट सा डो बन गया है। ध्यान रखना है कि आपको इस डो को बिल्कुल भी ज़्यादा गीला नहीं करना है। अगर एक परसेंट आपका मिक्स गीला हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट और ऐड कर सकते हैं या भुने हुए चने का पाउडर ऐड कर सकते हैं। तो देखिए हमारा परफेक्ट सा मिक्स तैयार है। अब मैं इस कंटेनर में इस तरीके से इसे प्रेस करते हुए अच्छे से सेट कर लूँगी। जितनी मोटाई में आप barfi को जमाना चाहते हैं उतनी मोटाई में आप इसे सेट कर लें। मुझे ये barfi थोड़ी मोटी रखनी थी तो मैंने पूरे डब्बे में इसको नहीं फैलाया है, मतलब थोड़ा सा कम रख दिया है क्योंकि मुझे लग रहा था कि हमारी जो barfi है वो पतली हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से अच्छे से प्रेस करते हुए आप इसे पूरे टेक्सचर को स्मूथ कर लें। बहुत ही आसानी से हो जाएगा कि अगर आपका डो परफेक्ट है तो डो आपका बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, बिखरा भी ना हो और बहुत गीला भी ना हो। तो देखिए मैंने इसे सेट कर लिया। अब इसे बस आधा घंटा आप रूम टेम्परेचर पर छोड़ दें। देखिए मैंने सिर्फ आधा घंटा इसे रूम टेम्परेचर पर छोड़ा और जो हमारी मिठाई है वो अच्छे से सेट हो चुकी है। देखिए कितनी आसानी से ये निकल भी आई है। तो हमारी जो ये barfi है ये लगभग तैयार है। अब बनाते हैं हम इसे थोड़ा सा और अट्रैक्टिव। तो इसके लिए मेरे पास थोड़ा सा सिल्वर वर्क रखा था तो थोड़ा सा ये मैंने लगा दिया। और अब डब्बे के किनारे हल्के से कोने से गोलाई पे थे तो हम इसे एक थोड़ा फाइन कट कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे टेक्सचर की हमारी ये barfi जो है वो बनकर तैयार हुई है। मैं आपको थोड़ा सा टेक्सचर इस मिठाई का दिखाती हूँ कि ये ना तो बिल्कुल भी गीली है और बिल्कुल मॉइस्ड दानेदार barfi हमारी बनकर रेडी हुई है। तो अब जैसे भी आप पीसेस पसंद करते हैं वैसे पीसेस कट कर सकते हैं। तो मैंने इन्हें थोड़े थोड़े से इस तरीके से ट्रायंगल पीसेस में कट कर लिया है। इस तरीके से कटी हुई barfi बहुत ही अट्रैक्टिव और सुंदर नज़र आती है जब आप इसे सर्व करते हैं। अगर और थोड़े से अट्रैक्टिव बनाना चाहते हैं तो ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। तो मैंने थोड़े से कटे हुए बादाम और पिस्ता भी इसके ऊपर लगा दिए हैं। अब कोई कह ही नहीं पाएगा कि आपने इस मिठाई को घर में बनाया है। तो लीजिए दोस्तों, हमारी ये टेस्टी सी बेसन की barfi सर्व के लिए तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस रक्षाबंधन पर आप भी बनाइए टेस्टी सी मुंह में खुल जाने वाली बेसन की barfi, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में बिना गैस जलाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।